हेलो फ्रेंड्स, Info Lap में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल बहुत सारे फ्रॉड्स हो रहे हैं whtsapp कॉल के थ्रू, sms के थ्रू, ईमेल के थ्रू, जो कि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में क्या है सेफ्टी टिप्स और कैसे इन फ्रॉड से बचा जा सकता है, कहां पर इनकी कंप्लेन होगी, वो सब बातें भी आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें, जिससे कि हमारी सारी लेटेस्ट अपडेट्स और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आजकल कई सारे जो है फ्रॉड्स और स्कैम्स चल रहे हैं जिनको ऑपरेट किया जाता है sms के थ्रू, whtsapp के थ्रू, टेलीफोनिक कॉल्स के थ्रू एंड emails के थ्रू। एंड इन मोड से जो है आपका पर्सनल डेटा कलेक्ट किया जाता है, जिससे कि आपके जो है बैंक अकाउंट को हैक किया जा सके, उसमें से पैसे उड़ाए जा सके। और कई सारे जो है एग्जीक्यूटिव्स जो हैं फेक एग्जीक्यूटिव्स, वो आपका पर्सनल डेटा कलेक्ट करते हैं, जिससे कि आगे मार्केटिंग एजेंसीज को बेचा जा सके। इन स्कैम से तभी बचा जा सकता है जब आप अलर्ट रहेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा आप अलर्ट रहेंगे, सतर्क रहेंगे, उतने ही ज़्यादा आप सेफ होंगे। अब मैं आपके साथ में शेयर करता हूं कुछ sms जो मुझे भी रिसीव हुए हैं और इन फेक और फ्रॉड sms के थ्रू जो है आपसे आपकी पर्सनल डिटेल्स और डेटा मांगा जाता है। फ्रेंड्स, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जितने भी हमारे जो है गवर्नमेंट बैंक्स हैं या फिर प्राइवेट बैंक्स हैं, वो कभी भी आपसे ओटीपी, पासवर्ड्स, पिन नहीं मांगते। और साथ ही कभी भी वो जो है प्राइवेट नंबर से प्राइवेट नंबर से वो कभी भी जो है आपको कॉल्स, sms नहीं भेजते जहां पर वो आपसे आपकी पर्सनल डिटेल्स मांग रहे हों। अगर कोई भी पर्सन आपको बैंक एम्प्लॉय बन के कॉल कर रहा है या फिर आपको sms के थ्रू ये पर्सनल डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन मांग रहा है तो अलर्ट हो जाएं और ऐसी इन्फॉर्मेशन कभी भी sms के थ्रू, whtsapp के थ्रू ना प्रोवाइड करें। कुछ फेक और फ्रॉड sms मुझे भी रिसीव हुए हैं। आइए चलिए मैं आपके साथ में वो sms शेयर करता हूं, जिससे आप भी सतर्क हो सके, अलर्ट हो सके और इन तरीके के स्कैम से बच सके। तो फ्रेंड्स, ये है सबसे पहला sms जहां पर लिखा हुआ है, dear HDFC user, your HDFC net banking account will be blocked today, please click on the link and update your PAN card number immediately. और यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो ये है एक प्राइवेट नंबर से मेरे को ये sms रिसीव हुआ है। अब फ्रेंड्स, इसके ऊपर बात करें तो ये जो है ये टोटली एक fake sms है, क्योंकि जैसा मैंने आपको अभी वीडियो में बताया था, कभी भी प्राइवेट नंबर से कोई भी बैंक आपको मैसेज ड्रॉप नहीं करेगा जहां पर वो आपकी पर्सनल डिटेल्स मांग रहा हो। साथ में आपने कभी भी इन जो है लिंक्स पे क्लिक नहीं करना है जो कि आपको sms में भेजे जाते हैं। अब यहाँ पर जो भी ये फ्रॉड पर्सन है जिसने मेरे को ये sms भेजा है, उसका मेन जो मोटिव है, पर्पस है, वो ये है कि आपसे आपकी पर्सनल डिटेल कलेक्ट करना।
अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि मेरा जो है वो अकाउंट ही नहीं है HDFC बैंक में, तो यहाँ पर ब्लॉक अनब्लॉक की बात कहाँ से आ गई। तो जितने भी ये फ्रॉड पर्सन्स होते हैं इनका एक मेन पर्पज़ ये भी होता है, ये बल्क में जो है sms भेजते हैं लोगों को और उसमें कई सारे लोगों के ऊपर जो है वो क्लिक भी करता है। लाइक मेरा अकाउंट तो HDFC बैंक में नहीं है, बट हो सकता है कि आपका अकाउंट HDFC बैंक में हो और आप इस इम्प्रेशन में आ जाएं कि आपका जो है अकाउंट वो ब्लॉक हो जाएगा और आप अपनी पर्सनल डिटेल्स प्रोवाइड कर दें। सो ऐसे नंबर्स पे, प्राइवेट नंबर्स पे कभी भी अपनी जो है पर्सनल डिटेल्स ना भेजें। आपके मन में कोई डाउट है, कोई भी तरीके का कोई इशू है, तो कितने सारे हमारे जितने भी नेशनलाइज बैंक हैं या जितने भी प्राइवेट बैंक्स हैं उनके हेल्पलाइन नंबर्स हैं, आप उन पे कॉल कर सकते हैं या फिर अपने नियर बाय बैंक में विज़िट करके वहाँ पर इंक्वायर कर सकते हैं। अब ये देखिए सेकंड fake sms जहाँ पर क्लियरली लिखा है dear SBI customer, your account has been blocked due to KYC, updated within 24 hours. अब यहाँ पर जो है अगेन ये एक प्राइवेट नंबर से मेरे को रिसीव हुआ है और जैसा मैंने आपको बताया ये लिंक प्रोवाइड करते हैं जिससे कि आपकी पर्सनल डिटेल्स कलेक्ट कर सकें और बैंक कभी भी आपको ऐसे प्राइवेट नंबर से sms नहीं करेगा, डिटेल्स नहीं लेगा। सो फ्रेंड्स अगेन मैं आपको वही बताता हूँ कि जो बैंक है वो कभी भी आपको ऐसे प्राइवेट नंबर से मैसेज ड्रॉप नहीं करेगा और आपकी पर्सनल डिटेल्स नहीं मांगेगा। यहाँ पर फिर जो है मेरा जो है कोई SBI अकाउंट नहीं है, बट ये लोग जो है बल्क में भेजते हैं मैसेजेस इधर उधर सारे लोगों को, जिससे कि वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी के ऊपर क्लिक करता है। क्योंकि मेरा अकाउंट नहीं है बट आपका SBI अकाउंट हो सकता है, तो आप ये समझेंगे कि बैंक से sms आया है, बट ये जो है टोटली फेक और फ्रॉड sms है। सो फ्रेंड्स जो सबसे ज़्यादा आपके काम आएगी वो आएगी आपकी अलर्टनेस, आपकी सतर्कता कि आप जो है इन टाइप के नंबर्स का रिप्लाई ना करें और तुरंत इनको अपने जो है फ़ोन पे ब्लॉक करें, जिससे कि फ्यूचर में वो आपको कांटेक्ट ना कर सके। अब फ्रेंड्स ये देखिए थर्ड sms जहाँ पे लिखा है dear customer your KYC is pending और साथ में ये भी लिखा है कि your mobile number will be stopped in 24 hours. Again this is a fake sms और इसकी जो पहचान है वो ये है कि ये प्राइवेट नंबर से मैसेज ड्रॉप कर रहा है और यहाँ पर ही हमारी पर्सनल डिटेल्स मांग रहा है। जितनी भी मोबाइल कंपनीज़ हैं वो कभी भी आपको ऐसे प्राइवेट नंबर से मैसेज नहीं भेजती और आपका पर्सनल डेटा नहीं कलेक्ट करती। तो फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे कैसे कभी बैंक के नाम पे, कभी मोबाइल कंपनी के नाम पे आपकी जो है पर्सनल डिटेल्स, पर्सनल डेटा मांगा जा रहा है। अब एक और sms मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ जहाँ पे लिखा है डियर, साथ में मोबाइल नंबर लिखा है, good news, you are selected for rupees five two five zero directly in your account.
सो फ्रेंड्स, आपने देखा ये sms, ये एक तरीके का लॉटरी टाइप का sms है जहाँ पर आपको एक अमाउंट दी जा रही है। ये जो अमाउंट है यहाँ पर तो इसने कम अमाउंट लिखी है फाइव थाउजेंड, कई बार ये फिफ्टी थाउजेंड भी हो सकती है, वन लाख भी हो सकती है, जहाँ पे आपको लालच दिया जाता है कि इतने पैसे जो हैं हम आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं and you have been selected for the gift. Friends, आजकल जो सबसे ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है वो ये है कि एक जो है एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेगा, वो किसी बड़ी कंपनी का नाम लेगा जहां पर वो आपको बताएगा कि आपका जो है एक लाख रुपए का गिफ्ट निकला है जिसको कि हम आपको कैश आपके बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे। ये अमाउंट बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, बट यहाँ पर वो आपको ये बताएगा कि जो अमाउंट है वो आपके तभी अकाउंट में ट्रांसफ़र होगी जब आप डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करेंगे। डॉक्यूमेंटेशन के नाम पे आपसे आपके Aadhaar card, personal details, bank account की डिटेल्स मांगी जाएगी और साथ में ये कहा जाएगा कि आपकी एक फ़ाइल प्रिपेयर होगी। इस डॉक्यूमेंटेशन को कंप्लीट करने के बाद जो सबसे मेन चीज़ है, जो इनका पर्पस है, वो ये कहेंगे कि आपको एक सिक्योरिटी अमाउंट, एक टैक्स अमाउंट देनी पड़ेगी एक लाख रुपए के ऊपर, तभी आपका जो है पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। जैसे ही आप इनको ये दस से बारह हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर देंगे टैक्स अमाउंट के नाम पे, उसके बाद ये हर तरीके का जो है कांटेक्ट आपसे ब्लॉक कर देंगे। आप किसी भी तरीके से इनसे कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे और ये पूरा का पूरा एक स्कैम है, फ्रॉड है, जहां पर इस तरीके से लोगों को लूटा जाता है। सो फ्रेंड्स, इन फ्रॉड और स्कैम से तभी बचा जा सकता है जब आप अलर्ट रहेंगे, सावधान रहेंगे, सतर्क रहेंगे। एंड कोई भी यदि आपको कॉल करता है, वो खुद को बैंक का एम्प्लॉय बताता है या फिर मैनेजर, आपने कभी भी अपनी पर्सनल डिटेल्स उसके साथ में नहीं शेयर करनी। कभी भी अपना आधार कार्ड का number, bank details, OTP password, PIN या फिर क्रेडिट या डेबिट कार्ड का नंबर कभी भी किसी के साथ में शेयर नहीं करना। मेरी आप सभी को यही सलाह है, इन तरीके के fraud sms, emails, WhatsApp messages या फिर कॉल्स का रिप्लाई कभी भी ना दे और इनको तुरंत अपने फ़ोन पे ब्लॉक करें। यदि आपके मन में कोई भी डाउट है या फिर क्वेरी है तो आप बैंक में डायरेक्टली कॉल करके या फिर वहां पर विजिट करके अपने जो है डाउट्स और क्वेरी क्लियर कर सकते हैं और साथ में इस तरीके के फ्रॉड्स और स्कैम से बच सकते हैं। साथ में जब कभी भी आपको ऐसे fake sms, WhatsApp messages या फिर टेलीफोनिक कॉल्स रिसीव हों तो इमीडिएटली इनको ब्लॉक करें, जिससे कि ये फ्यूचर में आपको कांटेक्ट ना कर सके। एक और इम्पॉर्टेंट बात ध्यान रखना फ्रेंड्स, कभी भी अगर ऐसा फ्रॉड आपके साथ में हो जाता है तो इमीडिएटली अपने कंसर्न बैंक को कांटेक्ट करें और साथ में जो है पुलिस स्टेशन में इसकी कंप्लेन दें। जैसा कि मैंने अभी आपको वीडियो में बताया, इस तरीके की फ्रॉड और स्कैम की कंप्लेन आप Cyber crime डिपार्टमेंट में भी कर सकते हैं। इसका जो साइट का लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है।
फ्रेंड्स, आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो लाइक बटन को प्रेस करें एंड इस यूज़फुल इन्फॉर्मेशन को शेयर करें among your friends and family members. आपकी कोई भी लीगल क्वेरी है या फिर डाउट है तो आप मेरे को ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं। ईमेल मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें, जिससे कि हमारी सारी लेटेस्ट अपडेट्स और वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching Info Lap.